नमस्कार यूट्यूब चैनल एनियूर्स डबल टू में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे बैब कोक और विलकोक्स बोईलर के बारे में तो सबसे पहले जान लेते हैं कि इसका नाम कैसे पड़ा इस बोईलर को जोर्ज हेर्मन बैब कोक और स्टीफ का स्टीफ बारे मेडियूर्री बोईलर होता है इसका बह्त सप्रेशन इसका प्रेशे बार के ज्यादा होता है और एक्स्ट्र इसकी अड़ में थी द्यादा है बाहर acquे all होता है और जो water tube boiler होते हैं उसमें tubes के अंदर पानी होता है और tubes के बाहर flow gases flow करती है और water tube boiler का steam production rate भी ज़्यादा होता है तो बात करते हैं कि web coke और will cox boiler की construction है वो किस परकार से होती है अगर आप इसको देखें तो यहाँ पर steam और water drum आपको नज़र आ रहा है green color का इसमें दो section होते हैं उपर के भाग में stream होती है और नीचे के भाग में इसमें water रहता है और उसके बाद इसमें जो components लगे हैं अगर आप देखें safety valve लगा है pressure gauge लगा है water gauge feed water inlet, uptake header downtake header और यह इसमें water tubes लगी हुई है baffles लगी है super heater लगा है manhole है यहाँ पर chimney लगी है उसके बाद यहाँ पर fire grate, fire door और यह furnace है तो बात करते हैं कि किस component का इसमें क्या काम होता है अगर आप इसमें देखें जो steam और water drum इसमें है यह एक welded high pressure drum होता है जो boiler की top side पर होता है और drum के निचले हिस्से में पानी और ऊपर के हिस्से में steam store होती है और इस drum के दोनों सीरों पर header लगे होती है एक इसमें अगर आप देखें left hand side में uptake header है और right hand side में down take header इसमें लगा हुआ है दोनों headers के बीच में water tubes लगी होती है और water tubes 5 से 15 degree inclined होती है ताकि water circulation provide किया जासके और यह जो water tubes है solid steel से बनी water tubes straight होती है और इन tubes का diameter 10 cm के करीब होता है और इन दोनों headers में hole बने होते हैं जिनमें जो water tubes हैं उनको fit कर दिया जाता है अब take header की मदद से water tubes से steam drum में flow करती है जबकि water drum से water tubes में down take header के through flow करता है जिस समय uptake header के through stream drum में जाती है उसी दोरान down take header के through water के flow को maintain किया जाता है और उसी समय इस header के through पानी आता है क्योंकि जब यहां से steam उपर जाएगी तो इदर से पानी वापिस आ जाएगा तो इस circulation को maintain किया जाता है अगर आप देखें यहां पर अलग से यह wall breeze यहां पर लगे हैं deflector जिसकी मदद से flow gases वे combustion gases को deflect किया जाता है उसके बाद जो uptake header है इसके नीचे यह boiler की furnace होती है और furnace के जिस surface पर fuel को burn करते हैं उसको हम fire grate कहते हैं वहां पर इस fire door के माध्यम से यहां पर coal या fuel को भेजा जाता है और जो combustion fuel है या coal है उसको हम fire door के मदद से यहां पर भेज देते हैं और coal के burn होने के बाद या जलने के बाद जो ass बनती है उसको ass pit में इकठा कर लिया जाता है water tubes अगर आप देखें इनके बीच में black colors की कुछ baffles लगी हैं और यह जो baffles हैं deflector का काम करती हैं flu gases के लिए और baffles की मदद से ही जो flu gases हैं वो divert हो जाती हैं जिससे flu gases एक से ज्यादा बार tubes के थूरू pass करती हैं अगर आप देखें जो red colors की arrow हैं यह flu gases हैं जो इस baffles की मदद से deflect हो जाती हैं और इस तरह से एक से ज्यादा बार में water tubes के थूरू pass करती हैं और यहां पर दो baffles लगी हैं जो flu gases के तीन passes को provide करती हैं अगर हम बात करें safety purpose और safe operation के लिए तो boiler पे कुछ mounting लगी होती हैं और सबसे पहले बात करते हैं safety valve की safety valve का function होता है अगर boiler के अंदर pressure specified limit से ज्यादा हो जाए तो extra या access steam को safety valve के माध्यम से बाहर बेजा जाता है atmosphere में safety valve अलग-अलग types के होते हैं जैसे dead weight safety valve होता है spring loaded safety valve होता है lever safety valve होता है इतियादी तो आफशक्ता अंसार उनका प्रियोग कर लिया जाता है उसके बाद अगर हम बात करें जो blow of pipe है या blow of coke जिसको हम बॉल देते हैं समय समय पर water को boiler से बाहर बेजने के लिए इसका हम प्रियोग करते हैं जब boiler running operation में होता है तब भी यह है mud scale और कुछ दूसरी impurities जो boiler के bottom में इकठा हो जाती हैं उनको भी इसकी थ्रू बाहर बेजते हैं जब boiler की cleaning और inspection करनी हो तब boiler को खाली कर देते हैं अगर water level अचानक से बढ़ जाए उसको भी कम करने में blow of pipe मदद करता है और यह देखें तो boiler के नीचे वाले portion पर लगा होता है उसके बाद manhole manhole का purpose है cell में opening को provide करना जिससे व्यक्ति drum में जा सकता है cleaning inspection या maintenance की requirement के समय अगर हम बात करें feed water inlet या feed check valve यहाँ पर लगा होता है जिसके mainly दो काम होते हैं एक तो water को boiler में feed करने में मदद करता है दूसरा जब feed pump खराब हो जाए या काम करना बंद कर दे तो ऐसी स्थीती में water के back flow को रोकने में मदद करता है उसके बाद है stop valve इसका काम है steam stop valve को set off करना वैस steam के flow को control करना boiler से steam pipe में या फिर steam pipe से engine तक तो यह boiler पर अगर आप देखें location तो portion पर यह है लगा होता है steam space के steam pipe के साथ यह connect होता है जो steam के engine तक ले कर जाता है क्योंकि जो steam space है इसमें जो pipe है उसके साथ यह connected है और उसके बाद यह आगे फर्दर जो जहां पर steam हम भेजते हैं उस pipe के साथ यह connected होता है उसके बाद अगर next component की बात करें वो है pressure gauge pressure gauge boiler पर इसलिए लगाते हैं जिससे जो steam boiler में generate हुई है उसके pressure को record किया जासके अगर इसकी location की बात करें तो यह boiler cell यह drum की front side पर लगा होता है जैसा आपको diagram में नज़र आ रहा है और ताकि जो gauge है वो clearly visible हो attendant को यह operator को जो pressure reading note करता है periodically इसके बाद है water gauge यह water level indicator boiler के अंदर water level को बताने के लिए इस boiler mounting का प्रयोग किया जाता है और इस water level indicator की मदद से यह भी ध्यान में रखा जाता है कि जो water level decided particular level से नीचे ना चला जाए अगर ऐसा हुआ तो है boiler overheat हो जाएगा जिससे tubes के फटने का खतरा होता है इसके दो portion होते हैं जो top portion है वह है अगर हम बात करें drum की steam space के साथ connected है जो red color में आपको नज़र आ रहा है उसके बाद जो light आपको जो white color आपको नज़र आ रहा है यह bottom surface पे लगा होता है water space के तो यह drum यह cell के front में लगा होता है ताकि जो operator है उसको easily visible हो और आसानी से check करके boiler में water level को उसके बाद आगर आप देखते हैं यहाँ प करने के लिए chimney का प्रयोग किया जाता है और इसका जो दूसरा नाम है इसको stack भी बॉल देते हैं और chimney के inlet पर आप देखें यह जो damper लगा होता है जो damper है इसकी मदद से जो flu gases है उसको control करते हैं उसके बाद एक इसमें boiler accessory लगी है जो आप देखें यह super heater लगा है जो boiler accessory है उ और इन water tubes की upper side पर यह लगा होता है super heater की मदद से जो wet steam या moist steam है उसको dry कर लिया जाता है क्योंकि अगर आप देखें यहां जो steam रेड एरिया में जो steam बनती है वो इस pipe से होती जो super heater का pipe है यहां से enter करती है और फिर यह yellow color में बाहर होके stove वालों के दूरू बाहर चली जाती ह हैं तो हम कह सकते हैं कि जो steam हमारी red portion में यहां पर बनती है वो wet या moist steam होती है उसको dry steam में convert करते हैं super heater की मदद से और साथ में जो steam का temperature और pressure है वो भी बढ़ जाता है super heater का एक end drum के steam space के साथ connected होता है और दूसरा process work के लिए prime mover के साथ जुड़ा होता है drum के steam space से steam super heater की tubes में flow करती है जहां पर flu gases की heat की मदद से जो flu gases है यह red color के arrow आपको नज़र आ रहे हैं तो इनकी heat से क्या होता है कि जो dry steam है sorry जो जो इसमें moist यह wet steam है वो dry steam में convert हो जाती है और इस परकार जो steam को super heater steam में convert करके process के लिए फर्दर भेज दिया जाता है जो flu gases आप देखें यहां पर जो furnace है यहां coal के burn होने के बाद जो flu gases बनती है इन flu gases की जो heat है उसको utilize कर लिया जाता है super heated steam में convert करके steam को क्योंकि super heater को flu gases के जो path है या फिर जो रास्ता है उसमें ही लगाया जाता है क्योंकि आप देखें flu gases यहां से चलती है और ऐसे होती ही वो यहां से बाहर निकल जाती है तो यह वो रास्ता है जहां flu gases flow करती है तो उसी के रास्ते में super heater को भी लगा दिया जाता है और super heater की मदद से steam plant की efficiency बढ़ जाती है economy और steam में जो moisture है वो रिमूव हो जाते है जिसे friction कम होता है और steam turbine blade का erosion भी पहले के मुकाबले कम हो जाता है तो आप देख सकते है कि कैसे बैब कोक विल कोक्स boiler में कारिया होता है मैं फिर से आपको repeat करता हूँ कि coal burn होगा flu gases ऐसे जाए water को steam में convert कर देंगी जो steam है वो wet या moist stream होगी वो यहां से एंटर करेगी super heater से जब गुजरेगी तो फिर से flu gases उनको heat करेंगी और वो dry stream में convert हो जाएगी और उसके बाद जो flu gases चिमनी से होता है आटमसफेर में discharge हो जाएगी तो दोस्तों आमने इस वीडियो में बात कर रहे ह उसके बाद इसमें कुछ specification होती है जिसका हमें ध्यान रखना पड़ता है जो drum है इसका जो diameter होता है वो एक दसमलव दो मीटर से एक दसमलव आट तीन मीटर होता है इसकी जो लंबाई है वो 6.096 मीटर से 9.144 मीटर होती है